हेलो एवरीवन, मैं धीरज यादव आप लोगों की डिमांड पे आपके साथ में जुड़ चुका हूं और आज यहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं samparikshak के एग्जाम में पूछे गए Reasoning के क्वेश्चंस का प्रॉपर सॉल्यूशन। जैसा कि आप लोगों को पता है कि CGPSC Live Crash Course आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा था और आप लोग एवरी मॉर्निंग मेरे साथ साढ़े नौ बजे जुड़ भी रहे थे और जिन बच्चों ने इस क्रैश कोर्स को ज्वाइन किया या हमारे साथ जुड़े, कहीं ना कहीं samparikshak के एग्जाम में उनको सीधा सीधा इसका बेनिफिट होता हुआ दिखाई दिया और कुछ क्वेश्चन तो आपको बिल्कुल एज it is दिखाई दिए। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम सीधे आते हैं क्वेश्चन पेपर पे और देखते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न आपसे पूछे गए थे। तो यदि मैं बात करूं यहाँ पे सबसे पहले, चलिए जो हमारे पास यहाँ पे पेपर अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे बात करें, अगर मैं बात करूं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की, तो आपको जब मैंने काउंटिंग ऑफ फिगर्स पढ़ाया था तो वहाँ पे बिल्कुल सेम आपको आकृति में मैंने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स काउंट करना सिखाया था, कोई भी चेंज नहीं। अगर हम बात करें आकृति की तो देखिए मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या कितनी है। अगर हम बात करें तो कैसे निकालना था, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच तो हो गए आपके यहाँ पे वन फिगर ट्रायंगल। और अगर इसके बाद हम बात करें तो प्रत्येक बिंदु से आपको एक त्रिभुज बनता हुआ दिखाई देगा। और इस प्रकार के अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बिंदुओं की संख्या की, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे पांच बिंदु बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर मैं बात करूं कि वो ट्रायंगल कौन-कौन से होंगे, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेंगे वन फिगर यानी कि एक आकृति से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की, तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे पांच त्रिभुज। यहाँ पे एक से लेकर के एक से लेकर के पांच तक आपको मिल जाएंगे फाइव ट्रायंगल, जो कि आप क्लियरली देख सकते हैं। इसके बाद यदि मैं बात करूं, अगर इसको मैं नंबरिंग करूं वन टू थ्री फोर फाइव और इसको मान लेते हैं एक्स, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे थ्री फिगर से अब बनने वाले पांच त्रिभुजों की संख्या की, जो कि यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ। थ्री फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की बात करें तो जब इसको हमने टॉप माना तो फोर एक्स और टू, फोर एक्स और टू, क्लियर। फिर उसके बाद यहाँ पे आ जाइए तो फाइव एक्स और थ्री, फाइव एक्स और थ्री। फिर उसके बाद यहाँ पे आ गए तो वन एक्स और फोर, वन एक्स और फोर को मिलाओगे तो एक ट्रायंगल बनेगा। फिर यहाँ पे अगर हम आ गए तो फाइव एक्स और टू, फाइव एक्स और टू को मिलाकर एक ट्रायंगल बनेगा। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे आ गए तो वन एक्स और थ्री को मिलाकर के एक ट्रायंगल यहाँ पे बनता हुआ दिखाई देगा। चलिए इसको फटाफट से हम ड्रॉ करके भी देख लेते हैं। यानी कि आप अगर लेक्चर में हमारे साथ कहीं ना कहीं जुड़े थे तो आपने इस क्वेश्चन को बिल्कुल सही सही हल किया होगा। देखिए कौन कौन से, इसको मैं ड्रॉ करके भी दिखा देता हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें इस पॉइंट से, फिर हम बात करें तो इस पॉइंट से, फिर हम बात करें तो इस पॉइंट से, फिर हम बात करें तो इस पॉइंट से, और फिर हम बात करें यदि तो इस पॉइंट से। यानी कि पांच आपको यहाँ पे ट्रायंगल्स अलग से थ्री फिगर वाले बनते हुए दिखाई दे रहे थे वन फिगर ट्रायंगल्स के अलावा। यानी कि सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का, तो सही उत्तर हो जाएगा दस त्रिभुज। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। यहाँ पे अगर मैं बात करूं आयतों की संख्या, आयतों की संख्या की अगर बात करूं तो देखो इस आकृति से यहां से हमें मिल जाएंगे कितने, तीन आयत। यहां से हमें मिल जाएंगे कितने, तीन आयत। और इस आकृति की अगर मैं बात करूं तो इस आकृति से भी हमें मिल जाएंगे कितने, तीन आयत। यानी कि तीन तीन कितने हो गए, छः। फिर इस आकृति की अगर मैं बात करूं तो ये हो गया हमारा कितना, एक आयत यहां से मिल गया सात। फिर मैं बात करूं यदि इस आकृति की तो ये कंप्लीट आयत बन रहा है आठ, और पूरे को मिला दें तो एक आयत बनेगा नौ। यानी कि यहाँ पे आयतों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। मिसिंग नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ पे Logic भी हम लोग देखेंगे कि Logic यहाँ पे क्या लगता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। Logic की बात करें तो देखो थ्री फोर फाइव सिक्स सब में कितने का एडिशन हो रहा है, प्लस वन। विजिबल तो है। चलिए मार्कर का कलर मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। चलिए तो यहाँ पे क्या हो रहा है सब में, प्लस वन। लेकिन जब यहां से देखेंगे तो सात ग्यारह पंद्रह, यानी कि आपको क्या दिखाई दे रहा है, प्लस फोर। इट मीन्स यहाँ पे भी हमें क्या करना था, प्लस फोर करना था। और ये Logic कितना वैलिड है अगर इसके बारे में हम बात करें तो यहाँ तो पहले चीज तो आ जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नाइनटीन। दूसरी अगर हम बात करें तो देखिए सात और तीन को मिलाए तो कितना बन गया दस, ग्यारह और चार को मिलाए तो कितना बन गया पंद्रह, फिर पंद्रह और पाँच को मिलाए तो कितना बन गया बीस, और फिर छः और उन्नीस को मिलाए तो कितना बन गया पच्चीस। यानी कि इस तरीके से भी ये आपको Logic वैलिड होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि आपकी परीक्षा में पूछा गया था। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। एम्बेडेड फिगर, एम्बेडेड फिगर भी हम लोगों ने बेहतरीन तरीके से बिल्कुल डिस्कस किया हुआ है। अगर आप सेशन से जुड़े हैं तो आपने कहीं ना कहीं इसका पूरा पूरा लाभ उठाया होगा। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे एम्बेडेड फिगर में दी गई आकृतियों की। तो दी गई आकृतियों की अगर मैं बात करूं तो क्लियरली आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए अगर मैं बात करूं इस आकृति की, और यहाँ पे अगर मैं बात करूं जो आपके क्लोज क्या है बिल्कुल ऑप्शंस हैं, जहां पे आप इस आकृति को देख सकते थे या ड्रॉ कर सकते थे। यानी कि आपके पास यहाँ पे तीन क्या थे, क्लोज ऑप्शन थे, तीन आपके पास में क्लोज ऑप्शन थे। लेकिन आप इन तीनों ही ऑप्शंस में अगर गौर करेंगे तो आपको जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या है, बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है। यानी कि हम जाएंगे ऑप्शन नंबर सी के साथ। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Next one अगर मैं बात करूं, देखिए यहाँ पे हमें कौन से दो हम साइन चेंज करने की इक्वेशन हमारी क्या हो जाए, करेक्ट हो जाए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है, इसको देख लेते हैं फटाफट से मार्कर, हाँ दिखाई दे रहा है। चलिए तो यहाँ पे हम लोग चेंज करेंगे किस साइन को, तो देखिए माइनस और डिवाइडेड बाई को हमें क्या कर देना था, चेंज कर देना था। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये वैल्यू हो जाएगी कितना, टू बाई थ्री, और थ्री से थ्री क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यानी कि यहाँ हमें क्या कर देना था, फाइव प्लस टू यानी कि सेवन और माइनस फोर कर देते तो कितना मिल जाता, थ्री। यानी इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। मैथमेटिकल ऑपरेशन के तहत इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है मिसिंग नंबर से रिलेटेड। ठीक है, मिसिंग नंबर की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे Logic फाइंड करने का प्रयास करेंगे। अगर हम बात करें प्लेस वैल्यू की, जैसा कि जब भी अल्फाबेट से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं तो आपको पता है कि डायरेक्ट हम लोग बात करते हैं किसके टर्म में, किसके रिस्पेक्ट में, प्लेस वैल्यू के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे अगर मैं प्लेस वैल्यू की बात करूँ तो ग्यारह छः पाँच, यहाँ पे प्लेस वैल्यू की बात करूँ तो पच्चीस सोलह, और यहाँ पे देखेंगे क्या आएगा। तो सबसे पहले अगर हम Logic की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बारह और छः को अगर हम जोड़ें तो क्या हो रहा है, अट्ठारह हो रहा हो रहा है। और इनके अगर हम डिजिट्स का सम करें तो एक गुणे आठ हमें क्या मिल जा रहा है, आठ मिल जा रहा है। इसी प्रकार अगर हम बात करें ग्यारह और पाँच की तो यहाँ पे हो जा रहा है सोलह, और इनकी डिजिट्स की बात करें तो एक गुणे छः करें तो यहाँ पे हमें छः मिल जा रहा है। लेकिन हमें पता है कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में एटमोस्ट यानी कि जो हमें सबसे बड़ा नंबर मिल सकता है किसी भी लेटर की प्लेस वैल्यू को मल्टीप्लाई करके, वो मिल सकता है हमें बारह। इससे बड़ा नंबर हमें कोई भी नहीं मिल सकता। और प्लेस वैल्यू की बात करें तो छब्बीस होती है किसकी, जेड की प्लेस वैल्यू, तो छः गुणे दो करोगे बारह, लेकिन नंबर यहाँ पे है सोलह, यानी कि ये Logic यहाँ पे लगता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। अब हम बात करेंगे यहाँ पे अगले Logic की जो कि यहाँ पे एप्लीकेबल हो सकता है। चलिए पहले मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। चलिए अगले यदि मैं Logic की बात करूं तो ध्यान दीजिए, अगर मैं यहाँ पे बात करूं फर्स्ट लेटर यानी कि आपका क्या दिया हुआ है? एफ, और लास्ट लेटर दिया हुआ है एच। यानी कि फर्स्ट लेटर को अगर मैं लेता हूँ सिक्स और लास्ट लेटर की डिजिट्स का अगर हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं तो वन इंटू टू, और दोनों का सम कर दें अगर हम six plus one into two, दोनों का सम कर दें तो आठ, जो कि हमें मिल जा रहा है क्या? एच। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो के की वैल्यू कितनी यहाँ पे दिया गया ग्यारह, यानी कि वन इंटू वन करेंगे डिजिट्स का मल्टीप्लाई, और लास्ट वाला क्या आपका सिंगल डिजिट लेटर है फाइव है, तो यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी वन प्लस हम क्या कर देंगे फाइव कर देंगे तो हमें मिल जाएगा क्या एफ, यानी कि हो जाएगा कितना सिक्स। फिर अगर मैं बात करूं लास्ट वाले की तो यहाँ पे वाई के लिए क्या दिया गया ट्वेंटी फाइव दिया गया, यानी कि हम क्या करेंगे यहाँ पे two into five, two into five करेंगे तो हमें क्या मिलेगा टेन मिलेगा। और फिर यहाँ पे दिए गए लेटर्स की बात करें जिसको हमें क्या करें डिजिट्स का मल्टीप्लाई करके जोड़ने पे वैल्यू मिल जाए सोलह, तो अगर आप ऑप्शन में लेते हैं ऑप्शन नंबर ए पी, तो पी की प्लेस वैल्यू होती है सोलह, यानी कि वन इंटू सिक्स करेंगे तो मिलेगा कितना सिक्स, और इसको जोड़ोगे तो मिल जाएगा सोलह, जो कि किसकी प्लेस वैल्यू होती है पी की प्लेस वैल्यू होती है। यानी कि यहाँ अगर हम करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो करेक्ट ऑप्शन आपका क्या बन रहा है पी बन रहा है। अब देखना यह है कि आयोग किस Logic के तहत इसमें कौन सा आंसर मार्क करता है। क्लियर? तो यहाँ पे इस Logic के तहत आपका एक वैलिड आंसर बनता हुआ दिखाई दे रहा है पी। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका मिसिंग नंबर से है। मिसिंग नंबर की अगर मैं बात करूं तो देखो यहाँ पे अगर हम बात करें Logic की, चलिए वन इंटू टू कर दें, कितना आ गया टू आ गया, और प्लस क्या कर दिए ऊपर वाला नंबर कर दिए तो कितना आ गया थ्री आ गया। यहाँ पे अगर हम बात करें सेवन इंटू फोर्टीन कर दिए अगर हम तो कितना आ गया नाइन्टी एट, और प्लस हमने ऊपर वाला नंबर कर दिया यानी कि सेवन कर दिया तो कितना आ गया hundred and five. In the same way यहाँ पे अगर हम बात करें तो नाइन इंटू ट्वेल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ आठ, और इसमें हम क्या जोड़ दें नौ जोड़ दें तो कितना बन रहा है एक सौ सत्रह, यानी कि एक विकल्प तो आपका यहाँ पे हो सकता है बारह, एक विकल्प हो सकता है बारह। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे विकल्प की, दूसरे Logic की। देखिए ऐसे क्वेश्चंस में यही एक थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, एक Logic आपको यहाँ पे वैलिड होता हुआ दिखाई दे रहा है जिसके तहत आंसर आपका क्या बन रहा है बारह। दूसरे Logic की भी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। दूसरे Logic की बात करें तो हम लेफ्ट टू राइट फॉलो करेंगे। देखो वन का square plus seven plus first वाला नंबर इक्वल्स टू कितना आ गया नाइन। फिर से आएंगे तो यहाँ हो जाएगा कितना टू का स्क्वायर दिख रहा है, टू का स्क्वायर प्लस फोर्टीन प्लस आपका जो फर्स्ट वाला नंबर है, यानी कि दो का स्क्वायर करोगे चार, चार में चौदह जोड़ोगे तो हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह प्लस दो करोगे बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी भी यहाँ पे आपको ऑप्शन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूं तीन का क्या करोगे, स्क्वायर करोगे प्लस हंड्रेड एंड फाइव और प्लस नंबर। तो यहाँ पे तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, नौ में पाँच, एक सौ पाँच में नौ जोड़ोगे एक सौ चौदह प्लस तीन करोगे तो एक सौ सत्रह। यानी कि इस प्रकार से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो दो Logic बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और दोनों Logic से आपके जो उत्तर हैं वो अलग अलग आते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब डिपेंड करता है कि आपने एग्जाम में कौन से वाले Logic से क्वेश्चन बनाया है और आयोग किस Logic को यहाँ पे वैलिड मानता है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको सीधे सीधे एक उत्तर दिखाई दे रहा है, यानी कि सारे के सारे आकृतियों में जो एरो है वो क्या है, किसी सब डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, जबकि ऑप्शन नंबर बी में क्या है आपका एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ आपको ये एरो दिखाई दे रहा है जो कि क्या है, साउथ डायरेक्शन है। बाकी सब में आपको किसी ना किसी सब डायरेक्शन की तरफ एरो दिखाई दे रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करें तो क्यूब और डाइस के चैप्टर में मैंने डिट्टो यही क्वेश्चन यानी कि सेम टू सेम एग्जैक्टली यही क्वेश्चन आप लोगों के साथ में डिस्कस किया हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पे कलरलेस क्यूब्स की, तो कलरलेस क्यूब्स के लिए मैंने आप लोगों को क्या बताया था, एन माइनस टू का क्या कर देना होता है क्यूब, और एन की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, root one twenty five cube root one twenty five इसका निकालोगे तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी आपको, पाँच मिल जाएगी। और n माइनस टू करोगे यानी कि n की वैल्यू मिल गई पाँच, तो n माइनस टू करोगे तो तीन, और तीन का क्यूब कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। मैंने बिल्कुल ओरली कैसे निकालना है क्वेश्चन का आंसर इसके ऊपर डिस्कस किया हुआ है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। डाइस, डाइस की अगर बात करें तो यहाँ पे आपसे पूछा है तीन के अपोजिट कौन सा वाला होगा, तो मैंने आपको बताया था जब दो सरफेस क्या हो कॉमन हो, जब दो सरफेस क्या हो कॉमन हो, टू और थ्री कॉमन है, टू और थ्री कॉमन है, तो रिमेनिंग वाला क्या हो जाता है एक दूसरे के अपोजिट हो जाता है। यानी कि अगर हम फर्स्ट और सेकंड पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, वन का अपोजिट क्या हो जाएगा फोर, यहाँ पे हमें क्या मिल गया वन का अपोजिट मिल गया फोर। इसके बाद अगर हम बात करें तो देखो यहाँ पे थ्री कॉमन है, यहाँ पे थ्री कॉमन है, तो थ्री का कॉमन है तो थ्री से जब क्लॉकवाइज चलोगे तो यहाँ पे भी वन का अपोजिट फोर और फाइव का अपोजिट क्या मिल रहा है टू, यानी कि टू का अपोजिट क्या हो गया फाइव। बचा अपने पास एक ही नंबर जो कि क्या है सिक्स, यानी कि थ्री का अपोजिट क्या हो जाएगा सिक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगले क्वेश्चन की बात करूं अगर तो देखो किसका अपोजिट पूछा, यहाँ पे भी आपसे थ्री डॉट्स का अपोजिट पूछा गया है। अब पोजीशन दो है, कॉमन अगर हम बात करें तो कॉमन एलिमेंट भी कितने हैं फाइव और टू, दो एलिमेंट कॉमन है तो जो रिमेनिंग होगा वही क्या हो जाएगा अपोजिट हो जाएगा, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तीन के विपरीत कौन सी सतह हो जाएगी चार। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की।
चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो एसएससी सीएचएसएल की क्लास में मैंने सेम क्वेश्चन आपको कराया है लॉजिकल वेन डायग्राम में। यहाँ पे आपसे पूछा है टीचर, पेरेंट और गार्जियंस के बीच में लॉजिकल वेन डायग्राम कौन सा वाला है जो बेस्ट क्या करेगा, रिप्रेजेंट करेगा। तो ऑप्शन नंबर बी, यानी कि teacher can be a parents और पेरेंट क्या हो सकते हैं, गार्जियन हो सकते हैं। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं, लॉजिकल वेन डायग्राम में मैंने दोनों ही प्रकार के प्रश्नों को डिस्कस किया है। तो अगर मैं इसमें बात करूं सही विकल्प की, तो यहाँ पे आपको दिया गया डी सभी तीनों आकृतियों में है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। फिर बोला ई और एफ सभी तीनों आकृतियों में है, तो ऐसा भी नहीं है। ई और डी केवल दो आकृति में है, तो ई और डी केवल दो आकृति, यानी डी तो केवल दो में है लेकिन ई तीन में। फिर बोला एफ केवल दो आकृति में है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं एफ केवल दो आकृति में दिया गया, यानी कि सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग से पूछे गए प्रश्न की। काफी इंटरेस्टिंग Logic होने वाला है, समझिए। यहाँ पे अगर मैं बात करूं यहाँ पे Z की, तो Z की प्लेस वैल्यू होती है 26 और यहाँ पे आपको दिया गया कितना 52। जबकि अगर मैं बात करूं यहाँ पे मैट की, एम ए टी, तो M की प्लेस वैल्यू हो गई 13, A की हो गई 1 और T की हो गई 20। और अगर हम बात करें इन सब के डबल की, यानी कि 13 का डबल 26, 1 का डबल 2 28 और 20 का डबल 40, यानी कि 68। तो यहाँ पे हमें ऐसा नंबर बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि यहाँ पे नंबर हमें दिखाई दे रहा है क्या, तो यहाँ पे नंबर हमें दिखाई दे रहा है 53। यानी कि हम कौन सा Logic लगाएं कि यहाँ पे हमें क्या मिल जाए, 53 मिल जाए। तो चलिए हम लोग Logic पे बात कर लेते हैं कि हमें इन नंबर्स से या इनके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू से किसी भी तरीके से क्या ले आना है, 53 ले आना है, और वो Logic चेक करना है कि बाकी पे वैलिड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ फर्स्ट दो नंबर्स को, जो कि क्या है, दो लेटर की प्लेस वैल्यू है, इनको मैं क्या कर दूं, अगर ऐड कर दूं और लास्ट वाले का मैं क्या कर दूं, डबल कर दूं, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस क्या करना है, लास्ट वाले का डबल, तो हो जाएगा कितना, 40 plus 13 which will be equals to 53। Z की अगर मैं बात करूं तो देखो यहाँ पे जे, जे की प्लेस वैल्यू होगी 10, ए की हो गई 1, और अगर मैं बात करूं टी की प्लेस वैल्यू की तो इसमें प्लस क्या करना था, 20 इंटू टू, यानी कि लास्ट वाले लेटर का डबल। तो 10 प्लस 40 करोगे तो कितना मिल जाएगा, 50 मिल जाएगा, जो कि आपको एक विकल्प में दिया गया है। क्लियर। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जेड क्या है, जेड तो एक सिंगल लेटर है और यहाँ पे वैल्यू मिल रही है 53। तो देखिए जब हमने कहा लास्ट वाले लेटर का हम क्या कर रहे हैं, प्लेस वैल्यू का डबल कर रहे हैं, लास्ट वाले लेटर की प्लेस वैल्यू का डबल हम कर रहे हैं, तो यहाँ पे जेड अगर आपका सिंगल लेटर है तो इसको हम लास्ट लेटर भी कंसीडर कर सकते हैं, यानी कि सिंगल होने के साथ साथ क्या है, लास्ट भी है। यानी कि इसमें अगर हम बात करें तो इसकी प्लेस वैल्यू होती है 26 और इसका डबल हम कर देंगे तो कितना मिल जाएगा, बावन मिल जाएगा। इस प्रकार यहाँ पे आपका एक उत्तर बन सकता है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 50। क्लियर? तो इस क्वेश्चन का उत्तर क्या हो सकता है आपका, 50। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो जब आपको मैंने मैंने न्यूमेरिकल कोडिंग पढ़ाई थी तो वहां पे मैंने बताया था कि जब आपका पूछा गया लेटर दिए गए शब्द के अक्षरों से क्या किया जा सके, बनाया जा सके, तो यहाँ पे कोई भी Logic आपको ढूंढने की आवश्यकता नहीं होती, केवल आपको कॉमन एलिमेंट देखने होते हैं। कॉमन एलिमेंट की बात करें तो यहाँ पे भी आई दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी क्या दिखाई दे रहा है, आई दिखाई दे रहा है, और दोनों ही जगह आपको क्या दिखाई दे रहा है, टू दिखाई दे रहा है। इट मीन्स कि लेटर्स के कोड उनके सामने सामने ही दिए गए हैं। और यहाँ पे मैं बात करूं अगर पूछे गए वर्ड की, तो टी यहाँ पे क्या है आपका फिफ्थ लेटर है, और फिफ्थ नंबर पे आपको जो नंबर दिखाई दे रहा है वो क्या दिखाई दे रहा है, फोर दिखाई दे रहा है, यानी कि ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल। तो सबसे पहले तो क्या मिल जाएगा, फोर, फिर टू भी कॉमन है, वन भी कॉमन है, तो हम चेक कौन सा करेंगे, केवल फोर्थ एलिमेंट चेक करेंगे। फोर्थ एलिमेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है एल, और एल यहाँ पे है थर्ड एलिमेंट, तो यानी कि आना क्या चाहिए, टू आना चाहिए, सॉरी थ्री आना चाहिए। एल यहाँ पे थर्ड एलिमेंट है तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, थ्री आना चाहिए, यानी कि ये वाला आपका जो विकल्प बी है वो क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। ऑड वन आउट तो पता है कि हमें मछली क्या है, केवल मछली जल में ही सर्वाइव कर सकती है, बाकी की बात करें तो जल और थल दोनों पे रह सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो देखिए दस होता है, सौ होता है दस का स्क्वायर, एक सौ इक्कीस होता है ग्यारह का स्क्वायर, फिर एक सौ चौवालीस होता है बारह का स्क्वायर और दो सौ पच्चीस होता है पंद्रह का स्क्वायर, सोलह होता है चार का स्क्वायर और पच्चीस होता है पाँच का स्क्वायर, छत्तीस होता है छः का स्क्वायर और फोर्टी नाइन होता है सात का स्क्वायर। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला, ये वाला, यानी कि इन तीनों को अगर हम देखें तो ये तीनों क्या है, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स के स्क्वायर हैं, जबकि ऑप्शन नंबर बी जो है आपका वो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का स्क्वायर नहीं है। यही क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए एक और क्वेश्चन बचा हुआ है। यहाँ पे बात करें तो देखो चार से सात गए कितने का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस, सात से नौ गए दो का डिफरेंस, नौ से बारह गए तीन का डिफरेंस, बारह से चौदह गए दो का डिफरेंस, चौदह से सत्रह गए तीन का डिफरेंस, तो अगला कितने का हो जाएगा, दो का डिफरेंस, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस।
चलिए लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन की अगर बात करूं तो अल्फाबेटिकल सीरीज, सीरीज जब हम लोग डिस्कस किए हुए हैं तो सीरीज में बहुत सारे इस तरीके के क्वेश्चंस पे हम लोगों ने काम किया है। यानी कि मैंने बताया फर्स्ट लेटर का फर्स्ट लेटर से भी क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सीरीज कंसीडर कर सकते हैं और एक ग्रुप में भी कंसीडर कर सकते हैं। यानी कि क्यू की बात करें तो 17, 18, 19, 20, तो अगला क्या मिल जाएगा 21। प्लेस वैल्यू होती है यू की। फिर 1 3 5 7 9 प्लेस वैल्यू होती है आई की। फिर 18, 19, 20, 21, 22 प्लेस वैल्यू होती है यू की, यानी कि यू आई वी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो आप लोग भी यहाँ पे फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि आपके कितने प्रश्न सही हुए पूछे गए परीक्षा में। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग फिर से एक नए सेशन के साथ। Thank you.